Hello everyone and welcome to Splace, जहां मैं आपकी पसंदीदा फिल्मों की कहानियों, विषयों और संदेशों की रिव्यू और विश्लेषण करता हूं। इस वीडियो में मैं Hi Nanna के बारे में बात करने जा रहा हूं, जो 2023 की भारतीय तेलुगु भाषा की रोमांटिक ड्रामा फिल्म है, जिसमें Nani, Mrunal Thakur और Kiara Khanna ने अभिनय किया है। Hi Nanna एक फादर डॉटर के रिश्ते, खोए और पाए गए प्यार और जीवित रहने के चमत्कार की एक टचिंग एंड इंस्पायरिंग कहानी है। आइए जानें कि इस फिल्म को देखने के लिए आपको गांजा पीना पड़ेगा या नहीं, लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। Hi Nanna की शुरुआत फेमस फैशन फोटोग्राफर विराज और उनकी छह वर्षीय बेटी माही से होती है, जो सिस्टिक फाइब्रोसिस नामक एक दुर्लभ आनुवंशिक विकार से पीड़ित है। वे माही के दादाजी के साथ रहते हैं, जो वास्तव में विराज के ससुर हैं। माही अपनी मां के बारे में जानने को उत्सुक है, जिसका विराज कभी जिक्र नहीं करता। वह उससे अपनी मां की कहानी बताने के लिए विनती करती है और वह वादा करता है कि अगर वह अपनी परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन करेगी तो वह ऐसा करेगा। हालांकि जब माही अपना लक्ष्य हासिल कर लेती है, तब भी विराज उसे कुछ भी बताने से बचता है। उसे डर होता है कि इससे उसे और अधिक नुकसान होगा। माही परेशान हो जाती है और अपने पालतू कुत्ते Pluto के साथ घर से भाग जाती है और उसकी मुलाकात एक दयालु और रहस्यमय महिला यशना से होती है, जो उसे एक यातायात दुर्घटना से बचाती है। माही और यशना दोस्त बन जाते हैं और माही यशना से विराज को उसकी मां के बारे में बताने के लिए मनाने में मदद करने के लिए कहती है। विराज अनिच्छा से माही को अपनी पहली पत्नी वर्षा की कहानी बताने के लिए सहमत हो जाता है, जिससे वह कुन्नूर में मिला था और उसे प्यार हो गया था। वर्षा एक अमीर लड़की थी जो प्यार में विश्वास नहीं करती थी, लेकिन जब विराज ने उसे Pluto नाम का एक पिल्ला दिया तो उसका मन बदल गया। उन्होंने वर्षा की मां की इच्छा के खिलाफ भागकर शादी कर ली और तीन साल तक खुशी खुशी रहे। हालांकि उनकी शादी तब टूटने लगी जब विराज बच्चे पैदा करना चाहता था, लेकिन वर्षा नहीं चाहती थी। अंततः वर्षा गर्भधारण के लिए तैयार हो गई, लेकिन जब माही सिस्टिक फाइब्रोसिस के साथ पैदा हुई तो उसे पछतावा हुआ। वर्षा ने अपनी जिंदगी बर्बाद करने के लिए विराज और माही को दोषी ठहराया और कुछ ही समय बाद एक कार दुर्घटना में उसकी डेथ हो गई। जैसे ही विराज माही को यह कहानी सुनाता है, वह उसके लिए इसे कम दर्दनाक बनाने के लिए कुछ डिटेल्स बदल देता है। वह इस तथ्य को भी छिपाता है कि यशना वास्तव में उसकी दूसरी पत्नी और माही की बायोलॉजिकल मां है।
यशना ने उसी कार दुर्घटना में अपनी याददाश्त खो दी जिसमें वर्षा की मौत हो गई थी और उसकी मां ने विराज को उसकी भलाई के लिए उससे दूर रहने के लिए कहा था। विराज और यशना फिर मिले जब Pluto ने उसे पहचान लिया और विराज ने उससे अपने अतीत के बारे में झूठ बोला। यशना और माही के बीच नजदीकियां बढ़ीं, जिससे विराज चिंतित हो गया, जो उन्हें दोबारा खोना नहीं चाहता था। वह माही को एक प्रोजेक्ट के लिए गोवा ले गया, लेकिन यशना ने उनका पीछा किया और माही को उसके जन्मदिन पर आश्चर्यचकित कर दिया। यशना की बहन नेहा, जो सच्चाई जानती थी, ने विराज से कहा कि वह एक डॉक्टर अरविंद से शादी से पहले यशना को माही के साथ कुछ समय बिताने दे। विराज, यशना, माही और Pluto ने एक साथ कुछ समय लेकिन खुशी का समय बिताया और यशना ने विराज को प्रस्ताव दिया, लेकिन उसने अपनी मां से किए गए वादे के कारण उसे अस्वीकार कर दिया। अरविंद ने गोवा में अपनी शादी की योजना बनाई और यशना उससे शादी करने के लिए तैयार हो गई। इस बीच माही की हालत बिगड़ गई और उन्हें लंग के ट्रांसप्लांट की जरूरत पड़ी। उसने अपनी सर्जरी से पहले यशना को देखने की कोशिश की, लेकिन यशना की मां ने उसे रोक दिया और सच्चाई बताई, जिससे उसका दिल टूट गया। अरविंद के भाई अशोक ने विराज को स्टॉकर समझकर उस पर हमला कर दिया, लेकिन अरविंद ने उसे रोक दिया और विराज को जाने के लिए कहा। जैसे ही विराज, माही और विराज का दोस्त Justin मुंबई के लिए निकले, माही को सांस लेने में तकलीफ हुई और उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। माही के दादा, जो वास्तव में यशना के पिता थे, यशना की शादी में आए और उसे अपने प्यार के लिए लड़ने की सलाह दी और उसे माही की स्थिति के बारे में बताया। अरविंद की सहमति से यशना ने नेहा के साथ अपनी शादी छोड़ दी और अस्पताल चली गई, जहां वह विराज और माही से दोबारा मिली। यशना के पिता ने अपनी पूर्व पत्नी को यशना और विराज के बीच सुलह कराने के लिए मना लिया और उसे बताया कि उन्होंने यशना के बजाय विराज और माही के साथ रहना चुना है, क्योंकि उन्हें उनकी जरूरत महसूस होती है। अरविंद, अशोक और उनके दोस्त, जो प्रसिद्ध डॉक्टर थे, ने सफलता की कम संभावना के बावजूद माही के लंग्स का ट्रांसप्लांट करने के लिए स्वेच्छा से काम किया। यशना अपनी दुर्घटना से पहले की इच्छा के विपरीत चाहती थी कि वह वर्षा के बजाय माही को गर्भ धारण करती। माही सर्जरी से बच गई और फिल्म का अंत उसके बड़े होने के साथ स्टेज पर यशना द्वारा सिखाया गया गाना गाने के साथ होता है। Hi Nanna एक ऐसी फिल्म है जो प्यार, परिवार और भाग्य के विषयों की पड़ताल करती है। यह दिखाता है कि कैसे प्यार क्लास, स्मृति और बीमारी की बाधाओं को दूर कर सकता है और अप्रत्याशित स्थानों में परिवार कैसे पाया जा सकता है। यह यह भी दिखाता है कि भाग्य कैसे लोगों को एक साथ ला सकता है और जब लोगों में विश्वास और आशा हो तो चमत्कार कैसे हो सकते हैं। यह फिल्म रोंगटे खड़े कर देने वाली है, लेकिन एक अच्छी अच्छी कहानी भी है जो जीवन और खुशी का जश्न मनाती है।
अभिनेताओं का अभिनय उत्कृष्ट है, विशेष रूप से Nani, जो विराज के दर्द और खुशी को प्रामाणिकता और बारीकियों के साथ चित्रित करते हैं। Mrunal Thakur और Kiara Khanna भी क्रमशः Yashna और Mahi के रूप में प्रभावशाली हैं और Nani के साथ उनकी केमिस्ट्री दिल छू लेने वाली है। फिल्म में कुछ हास्यप्रद क्षण भी हैं, जिसका श्रेय प्यारे कुत्ते Pluto और वफादार दोस्त Justin को जाता है। फिल्म का संगीत और छायांकन भी सुंदर है, जो कहानी के मूड और दृश्यों को दर्शाता है। Hi Nanna एक ऐसी फिल्म है जिसे मैं उन लोगों के लिए हाईली रिकमेंड करता हूं जो Romantic ड्रामा पसंद करते हैं या जो सिर्फ एक टचिंग और अपलिफ्टिंग कहानी देखना चाहते हैं। ये एक ऐसी फिल्म है जो आपको रुलाएगी, हंसाएगी और मुस्कुराएगी और खत्म होने के बाद भी यह आपके साथ रहेगी। मैं इस फिल्म को टेन में से नाइन स्टार देता हूं। इस फिल्म को देखने के लिए आपको गांजा पीने की जरूरत नहीं है। मुझे आशा है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और यदि आपने पसंद किया है तो कृपया इसे लाइक करें और अधिक movie समझाए गए वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आप Hi Nanna के बारे में क्या सोचते हैं और आप चाहते हैं कि मैं आगे किस फिल्म के बारे में बताऊं। देखने के लिए धन्यवाद और मैं आपको अगले वीडियो में देखूंगा। अलविदा।